गुड बॉर्णिंग एन वेल्कम बेक टो माई निव व्लॉग आज बारीसी बारीस है पुरी रात बारीस रही है अब देख सकते हो कितनी बढ़िया सी बारीस है ना और ये बारीस में बीट सर्दी नहीं है गर्मी का ही एसास से अभी भी मैंने सुचा मैं आपको आगे का भी नज़रा दिखा देती हूं कि बारीस में कितना बढ़िया लग रहा है और मज़े की बात यह है कि इसमें बिल्कु ठंड नहीं है मतलब अब गर्मिया स्टार्ट हो गई है सुबह मैंने आपको बताया था कि गर्मी जैसा माहुल है बट अ रहता है गोल कोल कुम के तू क्या करता है आमें बोल एह है यह स्टाप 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 पर बोल गुट मॉर्निंग ऑच या जोइन बोल गुट मॉर्निंग वेरी गूर्ण अभी हो रही हलकी सी बारीज और में और आमें यहां बारीज का मजग ले रहे हैं ना आमें अभी थोड़ी बड़् गी तो वापस जाना पड़ेगा चलो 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 ruin रइन रेन रेन सब्सक्राइद मदने हरना पंध पिर्षट जिन्फ बारीश जिन्फ बारीश इतनी खुबचुरत है यहां की बारीश और आमन तुम्रा कितनाखोफचुरत क्यूटी बई यहां की खैज कितना क्ःpped क्युटी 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 लग राया है तो तो एयंज में दो करफित दो को अलो तो आमें थोड़ा बोर हो रहा है तो अपने पापा को उसने यहां कैमेरा से फॉन लगा लिया है उसको पता है कि यहां से पापा को फॉन जाता है दुबारा मत करो नो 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 शॉरी अलपीद आमें घड़े-घड़े करेचे फॉन तो मुकू आने अंदर ले जाओ छो बस यहां घड़े-घड़े नी कौन पापा न अकरी पर छे बीटा है चलो यह तो बार बार पापा को तंग करेगा उससे अच्छा है कि मैं उससे घर में ले जाओ पटा के चलो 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 पापा मना आवे चलो पर वाले जाओ चलो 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 वेरी गुट बोई गुट बोई इंतजार कर रहा है कि पापा की आवाज आई नहीं मैंने बेरूद किया था तो चलो चलो अभी पापा की आवाज नहीं आने वाली है कम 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 अँड़ अँड़ कम कम इंसाइड कम इंसाइड आमे गुद बॉड गुद बॉड अचा नॉप कर अचा है कम इंसाइड अब लाल मिर्चो का raita बना रही हूँ जिसके लिए मैंने मिर्चो को काट के हलदी नमक लगा के एक गंटे के लिए रख दिया है बाद में धो गंटे के लिए बीना पंखे के ऐसे सुखा लिया है एक मिक्टर जार में मैंने मेथी दाना सुखा धनिया सौफ और राई का जो दाने होते वो थोड़े लिये है सबको ज़ादरा पीस लिया है और पीसने के बाद मैंने उसको एक बाउल में निकाल दिया है थोड़ी सी हिंग डाली है और नीम गरम तेल और इन सबको मिक्स करने के बाद मैंने जो मर्च चुखाए है उसको मैंने डाल दिया है इसमें और सब को मिक्स करने के बार मैंने एक दिन के लिए उसको यूही टेबल पर ही ये कटोरे में रख दिया है और दुसरे दिन से ये खाना स्टार्ट कर सकती हूं अवे आपके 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 आ कन्हें गए मैं प מאई हॏ और व Market एckt वा सब्सक्राब जँ जढ़ आह भिल मैं गासया इत खिल ग्लिधों आगा, आगा हुआ कर दोंते हना वे लूत दिते हैं? क्या गयो आले याँ आई क्यो आई क्यो आई क्यो अब आपा जो जो ये ये अभी अर पित की कार आ गई है दामेन हो गया एक खूस और इसलिए क्लैपिंग करने लगा है तो इसे के ही साथ मैं करती हूँ आज के व्लोग का एंड कर मिलते हैं नहीं व्लोग में तब तक आप लीज लाइक सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही मत भूलिए का थेंक्यो फो वाचिंग